के मर्गले जी कहिया मर्लखेन मर्गलखेन कैसे मर्लखेन कहां भरती अलखेन प्यम्सीयच में तदवा ने मिला की कारण मर्लखेन कि अक्सीजन के नाम पर प्रफू जादव को अबूले पहुचावे में परताप रूड़ी जालकेन हैं वह करन मर्लखेन है बढ़ी अच्छा जानता के आप की मिलता है का कि आवरी पपू यादव सरकार में हाज एतिन और हम बोल रहा है चलता उठा हों तो इलेट किस बात के है जूपा जलता है जूपा जलता है जी तो ऑक्सीजन में मिले अले अबूलेंस में इस आप जी आप जो देख रहे हैं नितीज कुमार जो मर चुके हैं और इस पपू जादव के सेवा दल के लोग जूटे हुए हैं और इस से सेवा दल में हमारे भाई अनिल यादव जी है मन्नु यादव जी है और धर्वंदर जी है साथी साथ बीपी है विवेक यादव और आपका क्या नाम है सर परकार जादव और आप लोग बच्चों का भीड़ देख रखते हैं और बहुत खुसी हो रहा है इन लोग को कि किकी कमी पड़ गया था और ईदिखा रहे हैं कि अभी अभी ही अगया था ओकिन की कमी के कारण कर लिए तो को लगता है साथ ही साथ भी पाच भी गुंगा है और भी पाच जो है राजनीती कर रहा है इस चीज को देखते हुए जी बैटे बैटे ट्यूट करते हैं आज ने तो नितीज कुमारे कच्छे नेता के दोर पर गिंती आते थे लेकिन चलिए आप देख सकते हैं और नितीज और इनको भी वहीं ले जाये जा रहा है जहां बक्सर में एक सो लाहाज के साथ अब देख सकते हैं कि आप आर्थी उड़ चुका है और बुलिए क्या हो कौन मरे हैं लिए लिए तरी को फटी अब और आप देख सकते हैं बड़ा ही बड़ा नेता में गिंती आते थे आज मरने के बाद इनको भी बक्सर वाला घाट पर लिया जा रहा है और चार कंदों पर जिस परकार से मरते हैं और नेता भी मरता है तो इसे ही जाता है और कौन से घाट पर जिला रहे हैं आप लोग बक्सर में और इन लोग का कहना है कि पिंड दान जो इनका होगा है वो गया में किया जाएगा जब पपू याद अब रिलीज होंगे और देख सकते हैं कि इनका लहास ले जाये जा रहा है क्यों नदी की ओर और मैं पूरा ये का करम दिखाऊंगे और बच्चों लोग से पूस सकते हैं वित्षा का ले दुदी कि दिख ले रहा है जी जी अर्सुरिए शुरिए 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 आर अब देख सकते हैं राम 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 सब का यही राम राम जिहां तो आप देख रहे हैं इंसानियत मर जाने के कारण आज निति इसकुमार को मार दिया जा रहा है लोगों के दिल से रिहा किया जाए और बोलिएगा पपू यादब को जल सजल रिहा किया जाए ताकि वो जो अभी हमारे कड़ोना से फ्रीत लोग होस्पीटल में जगह के बज़े से वही एक हैसा नेता है वही एक हैसा ब्यक्ति है जो हर बग वह बार का समय हो कोई मर जाए या किसी का मडर कर दिया जाए सभी जगह वह तुरंट पहुंचते हैं इनके अलावा और दूसरा कोई नेता जल्द नहीं पहुंचते हैं सब अपना रोटी सेकने में आते हैं अच्छा यह आप ऑक्सीजन की किसके का में रहे हैं भाई अनिली आदब जी हैं जो कि जिलाद यह हैं और इन्होंने इनका कहना है कि जल्द से जल क्या काना चाहेंगे आप प्पु आदब को जल से जल रहा किया जाए जी ताकि जो गरीब गुरुबा बिना ऑक्स कुमार का अर्थी है जो पल्टू रहा में कखनों पलट सकता है जी तो आपको क्या लगता है कि यह विपाश के साथ भी हो सकते हैं इस विपाश के साथ ही क्या जाएं और अलगा है मुर्दा नहीं है यह भाई हमारे मने यह बड़ा ही होस्पीटल बगेरा में देखते हैं वार वार इनको खाना दिया जाता है खाना बाढ़ते हैं बोलिए कि भीविशन जी सेवा दलके हैं जापके क्या हुआ कौन है यह अर्थी पे नितिश कुमार जी है और भी कोई है शाथ में हम लोग आये हुए काना देने के लिए जी इनका लाहाज को कोई उठाने तो हम त पर देख सकते हैं कि कोई भी मरता है तो उसको संसान में ही जाना पड़ता है और यह संसान की ओर हम लोग चल चुके हैं चुकि नितिश कुमार जिज दिन मरेंगे उस दिन उनको बक्सर घाट पर लिया जाएगा और साथ ही साथ अमंगल पांडे को मंगल पांडे अगर आजी परताब रूरी उनका क्या घलती है पताएगे उसला एंबूलेंस ओर है अब ही सुनने माया नदी में लहास मतलब नदी लहास जो रही है नदी का पानी और बालू एंबूलेंस ले जा रहा है बड़ा ही मर्वम द्रीस यह देखने को मिल रहा है शाती साथ आपको बा लहास जो है नितीश कुमार का है और यह से बच्चे लोग से भी पूछ सकते हैं क्या कि इसका लाज है तो बोलो एक बार अब आप देख सकते हैं यह घाट हम लोगा चुके हैं हड़वर नदी के पास में हैं जो करे खदी बदी वह जाए हड़वर नदी यह घंदा काम करने वाले को यहीं गत होता है और यार देख सकते हैं और फोटो लेए लिया जाए फोटो तो आप यह देखिए और जो संसकार होता है और आज भी नितीश कुमार को लोग भूलना नहीं चाह रहा था लेकिन संसकार करने के लिए यहां पहुंचे हैं और कहते थे कि अच्छे नेता है लेकिन यहीं कारण यह आज इनका यह घर्थ हुआ है आज क्यों नदी में इनको जलाया जा रहा है और यह इस जिलाके जो मुखहगनी देने जा रहे हैं लखी त्राइज जिलाके यह लखी त्राइका वीडिय सकते हैं आप बड़ा ही सभी लोग बड़ी इनका एक ही कहना है शिर्फ कहना है कि जो भी लोग है यह नितीज कुमार गंदी राज निती करने के कारण आज क्यों नदी में दफनाये जा रहा है आने वाले समय में इनका कहां दफन होगा कहना मुस्किल है और देखिए बिड देखिए दोम राजा पूछता है क्या लेने आये हैं करों रुप्या लगे लावारी से तुसको एक करों रुप्या कहां सदेगा अदमी बाप रेबाप डॉम राजा एक करोर मांगी है कहां से दिया जाएगा नितिश्कुमार आप बोलिए गार जाने आए था मिल जाएगा पुजादब रहा हो जाएंगे रहा हो जाएंगे आपको आग देते हैं बड़हाई बढ़िया तो आप देते हैं इनको जलाईए सकते हैं कि आज मुखागनी देने जा रहे हैं भाई अनिली आदब और डोम राजा जो की जो बीद होता है वो बीद किया जा रहा है और जितने बीद है सब दिखाएंगे लाइब दिखाने जा रहे हैं और इंसानियत मर चुका है यही कारण और देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं मुखागनी दिया गया है यह नितीज कुमार का लाहस है जिनको कुते का मौत मारा गया है अभी और यह और अप लोग आप पिंड विदान होगा अगया प्रण बाप ने बाप तो सब काको करोना से मर लें डेकाइटी से मर लें करोना से मर लें ते जल्दी लाग लें हो हाँ सुनाइए लाहका है यह बढ़िया काम कराएं तुरास है जल्दी जल गया है ते याधा लाजबा फेकने दो बक्सर में बक्सर घाटा में इतना जलाइब हो कार रहां को अब जाते हम सुना लिए कि लाहास मिल ले बक्सर के घाट पर इंधार लाहास मिला तो इसका गिनती नहीं है लें इसारी डाटन बोल होता है अगें करता है प्रसु को यहीं होता है यह कुल नदि है और यह क्यू नदी जो ज्याद़ कख़ी बदी करता है यहीं मरना पड़ता है और क्योंकि आइसे तो लोग को गंगा लिया जाता है इन्होंने कहा नाली को घाट बना लिया जाए और बहुत है नितीज कुमार को तो हम कहेंगे कि पपु यादब को रिलीज किया जाए इतना जितने भी लोग है पपु यादब के समर्तन में और लाखों के दिलों के धड़कन के राजा हैं गरीबों का मसिहा है हर सुक दुख में साथ देते हैं और इनका मुखागनी तो दे दिया गया भाई अनिली आदब आप सुन सकते हैं कि पिंडदान यह लोग करेंगे अब राजा भी करने जा रहे हैं अब जापने था बोलेंगे गया में पिंडदान इनका होगा अब किन्ने तरी को पीजवाद की जिएगा बस पपु जादब जिस दिन रिहा होके लाएंगे और यह करोड़ का बादा क्य हो रहा है इसे बाद के द्वारा जो है हम लोग का निरंतर चलते रहेगा तह बहुत बहुत धन्यवाद और फिर आपको मिलते हैं